दोस्तों जैसे ही आप chrome से कोई भी लिंक पे क्लिक करते हैं, कोई भी मान लीजिए कि आपका रिजल्ट आता है या एडमिट कार्ड आता है या कोई भी ऐसा लिंक आपका ज़रूरत का लिंक होगा, उस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो chrome पे लिखाता है क्या है कि this site can't be reached, ठीक है, this site can't be reached, ये प्रॉब्लम आपको आती होगी chrome पे। The connection was reset, try checking the connection, E R R connection reset, ठीक है, ये प्रॉब्लम आपको आ रही है chrome पे, ठीक है। तो आप कोई भी लिंक पर क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे लिखा रहा है the, the site can't be reached, ठीक है, this site can't be reached. तो अगर ये प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है, वो साइट को ओपन करना है, वो लिंक को ओपन करना है आपको अपने मोबाइल फ़ोन में chrome से, तो दोस्तों लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम को आप कैसे सही कर सकते हैं। ये प्रॉब्लम सबके ही साथ होती है। तो दोस्तों किसी किसी साइट में ये प्रॉब्लम आपको होती है किसी किसी लिंक पे क्लिक करने के बाद। दोस्तों अगर आपको ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो दोस्तों चलिए मेरे मोबाइल स्क्रीन पे। जैसे कि मैंने एक चीज़ सर्च किया, एक लिंक सर्च किया, तो यहाँ पे लिखा रहा है this site can't be reached, ठीक है, यहाँ पे लिखा रहा है आपको this site can't be reached, ये प्रॉब्लम आपको आ रही होगी, ठीक है। जो भी कोई ना कोई लिंक पे आप क्लिक करते होंगे या आपका एडमिट कार्ड आ रहा है या आपका रिजल्ट आ रहा है, कोई भी लिंक पे जैसे ही क्लिक कर रहे हैं तो लिखा रहा है this site can't be reached, the connection was reset, try connection. और यहाँ पे देखिए E R R connection reset, यहाँ पे कनेक्शन में बता रहा है प्रॉब्लम है, मगर यहाँ पे तो मेरा वाईफाई चल रहा है और वाईफाई का पूरा कनेक्टिविटी मेरा अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद भी मेरे साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए रीलोड पे भी मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे रीलोड नहीं हो पा रहा है। डिटेल पे क्लिक कर देना है आपको। डिटेल पे जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए ये लिखा रहा है check your internet connection, check any cable and reboot any router, यहाँ पे ये सब ऑप्शन दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये प्रॉब्लम को अगर आपको सॉल्व करना है, this site can't be reached, तो ये प्रॉब्लम को अगर आपके साथ भी आ रही है chrome पे, तो आपको क्या करना है, chrome को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं chrome ओपन कर लेता हूँ। chrome ओपन करने के बाद आपको दोस्तों सारा सेटिंग को क्या करना है, फॉलो करना है। कोई भी सेटिंग अगर आप स्किप करते हैं तो आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो यहाँ पे देखिए डिस्कवर का ऑप्शन दिखा रहा है, यहाँ ऑफ है, तो सेटिंग पे जाके अगर डिस्कवर आपका ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिएगा। अगर ऑन रहता है तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा एड्स दिखते रहता है, ठीक है। तो अगर एड्स फालतू का एड्स रख के कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है, उल्टा सीधा एड्स आते रहता है यहाँ पे। तो इससे अच्छा यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके इसको ऑफ कर दीजिएगा। अगर इसको चाहते हैं ऑन करना तो कोई दिक्कत नहीं है, रहने दीजिए, एड्स देखते रहिएगा आप, ठीक है। तो यहाँ पे न्यूज़ यूज़ भी आ जाता है, तो आपको अगर मान लीजिए कि नहीं ऑफ करना है तो कोई दिक्कत उससे नहीं है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहला सेटिंग है chrome को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों जैसे ही आप थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा तो सेटिंग का ऑप्शन आ जाता है। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए स्वाइप करके आपको नीचे आ जाना है। नीचे आइएगा तो देखिए बहुत सारा ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखिए साइट सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा।
साइट सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। साइट सेटिंग पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए लोकेशन है, लोकेशन पे क्लिक करके इसको ब्लॉक कर दीजिएगा। ये अगर ऑफ है तो इसको ऑन कर दीजिएगा। ठीक है, मैं एक एक करके सारा सेटिंग बता देता हूँ। ये सब माइक्रोफोन और इसका तो कोई ज़रूरत है नहीं। नोटिफिकेशन को क्या करना है, आस्क फर्स्ट कर देना है, इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आते आते देखिएगा तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा जिसकी कोई ज़रूरत आपको इसमें नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा थर्ड पार्टी कुकीज़, इस पर क्लिक करना है। अगर यहाँ पे आपका अलाउ होगा, अलाउ थर्ड पार्टी कुकीज़, तो यहाँ पे इसलिए आपको ये प्रॉब्लम आ रहा होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्लॉक थर्ड पार्टी कुकीज़ पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद स्वाइप करके आपको नीचे आना है। फिर उसके बाद देखिए बहुत सारा ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप साइट है, बैकग्राउंड सिंक है, तो इसको बैकग्राउंड सिंक को भी आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको देखिए बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको दिखेगा, यहाँ पे मैं बैक कर लेता हूँ और फिर उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा हिस्ट्री का, हिस्ट्री पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप हिस्ट्री पे क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं यहाँ पे हिस्ट्री आ जाएगा। तो यहाँ पे जो जो आपने सर्च किया होगा उसका हिस्ट्री आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे हिस्ट्री को डिलीट नहीं करना, आपको यहाँ पे क्लियर ब्राउज़र डेटा पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑल टाइम है, ऑल टाइम पे क्लिक करके आप लास्ट आवर कर दीजिएगा। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है साइट सेटिंग, यहाँ पे अनटिक कर दीजिएगा। अनटिक करने के बाद यहाँ पे बस यहाँ पे क्लियर डेटा कर दीजिएगा। फिर इसका दोस्तों आपका हिस्ट्री सारा डिलीट हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको लास्ट सेटिंग है, लास्ट सेटिंग आपको क्या करना है कि आपको फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है। जहाँ आपका फ़ोन का सेटिंग है आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लीजिएगा। फ़ोन के सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन आपको दिखेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन है, यहाँ पे ऐप्स, ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद स्वाइप करके आपको नीचे आना है, यहाँ आपको chrome ढूंढना है। यहाँ पे अगर chrome नहीं मिलता है तो यहाँ सर्च कर लीजिएगा। हालांकि chrome मेरा सामने दिख रहा है तो chrome पे मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। chrome को ओपन करने के बाद आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है। स्टोरेज पे क्लिक करके यहाँ पे क्लियर कैचे कर देना है। कैचे क्या होता है, वायरस होता है। तो वायरस अगर आपके फ़ोन में रहेगा तो ये थर्ड पार्टी, तो दोस्तों वायरस जैसे ही रहेगा तो ये प्रॉब्लम आपको साइट कांट बी रीच्ड वाली प्रॉब्लम दिखेगी। तो आपको क्लियर कैचे पे एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा फिर उसके बाद आपको अपना फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट क्या होता है, मतलब आपको अपने पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है और रीस्टार्ट करना है। जैसे ही रीस्टार्ट कीजिएगा तो दोस्तों फिर ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी हंड्रेड परसेंट।
दोस्तों ऐसे आप chrome पे this site can't be reached वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल Techno Greedy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.